अवैध रेत घाट बंद कराने को लेकर कलेक्टर के नाम बीना एस डी एम को दिया ज्ञापन। अवैध रेत घाट बंद नहीं किए गए तो तहसील कार्यालय में बैठेंगे भूख हड़ताल पर। जी हां, आज किसान नेता इंदर सिंह ने किसानों के साथ एस डी एम को एक ज्ञापन दिया। ज्ञापन में उल्लेख किया गया है कि लाखर गांव के आसपास बेतवा नदी पर कुछ नेताओं एवं गुंडों के अवैध रेत घाट चल रहे हैं, जिससे गांव की सड़कें क्षतिग्रस्त हो गई हैं एवं रात्रि में भारी मात्रा में ट्रैक्टरों से अवैध रेत का उत्खनन होता है, जिससे ग्रामीणों को सोने में भी परेशानी उत्पन्न होती है। किसान नेता ने कहा कि यदि घाटों पर शासन के द्वारा कोई कार्रवाई नहीं की गई तो हम सभी भूख हड़ताल पर बैठेंगे। बीना से सचिन पवार की एक रिपोर्ट।
बंद करो। बेतवा से बजरी निकालना बंद करो। बेतवा से बजरी निकालना बंद करो। कि दो दिन से, कम से कम तीन दिन से इतनी ज़्यादा बजरी है, भीड़ रही है सारे बेतवा नदी में, चाहे कंजिया हो, चाहे लखार घाट हो, चाहे हासलखेड़ी घाट हो। और पहले बजरी की जो पुलिस ने छापामारी करी थी तो उस पर कोई कार्रवाई नहीं हुई और उन जो पुलिस ने बाकायदा वो जब्त की थी मशीनें, उन मशीनों को उन पर कोई वो नहीं कार्रवाई की, क्योंकि वो मशीनें जब्त करके उन पर कोई मतलब उनका कोई चालान नहीं कटा, ना ही बिना उसकी मशीनें छोड़ी गई, बिना उसकी राजस्व भरा ना कोई मतलब। ये बड़ा दुखित की बात है कि अधिकारी पुलिस मेहनत करती है, ये बड़े बड़े अधिकारी जो सागर में बैठे हैं, सागर में जो बड़े नेता बैठ अधिकारी बैठे हैं, वो नेता बैठे हैं, मतलब पूरा इतना हालत खराब है बेतवा नदी की कि हमारा किसान परेशान है। इसलिए हम आज निवेदन करने आए थे एस डी एम साहब से कि हम सभी किसानों को अनुमति दी जाए कि बजरी हेरें, आम नागरिक भी बजरी हेर सकते हैं। जब गुंडा और नेता बजरी हेर सकते हैं तो आम नागरिकों को भी इजाज़त मिले, इसलिए हम ज्ञापन देने आए थे। अगर ऐसा नहीं होता है तो हम लोग भूख हड़ताल पर बैठेंगे, सभी किसान भूख हड़ताल पर बैठेंगे, क्योंकि आज बहुत अति हो गई इतनी गुंडागिर्दी। पहली Aaj tak शिवराज सिंह कहते हैं कि दस फुट गड्ढा में गड़ा देंगे। बताओ शिवराज सिंह कहाँ हो तुम, आप कहाँ हो शिवराज सिंह जी? ये सरेआम गुंडा और नेता बजरी हेर रहे हैं, कहाँ हो? हमारे किसान बजरी हेरते हैं तो जब्त कर दे, मशीनें जब्त कर देते, उन पर कार्रवाई कर देते हैं। और जो गुंडा नेता बजरी हेर रहा है इन पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही, इसलिए हम विरोध करने आए सभी किसान।